Hello and welcome to divine connection. कैसे हैं आप लोग? Law of attraction कब आपकी हेल्प करता है आपके पार्टनर को मैनिफेस्ट करने के लिए, इस पर आज मैं बात करने वाली हूँ। बहुत सारे लोग ना अपने स्पेसिफिक पर्सन को, अपने एक्स को मैनिफेस्ट करने में लगे हुए हैं, बहुत सारी टेक्निक्स लगाते हैं, बहुत सारी चीज़ें कराते हैं, बहुत कुछ करते हैं। उसके बावजूद कई बार आपका स्पेसिफिक पर्सन आपकी लाइफ में आता ही नहीं है और आप सोचते हैं कि law of attraction यहाँ पर काम क्यों नहीं कर रहा है, मेरा पर्सन मेरी ज़िंदगी में वापस लौट कर क्यों नहीं आ रहा है, मेरा एक्स मैनिफेस्ट क्यों नहीं हो रहा है। तो इसका आंसर मैं देने वाली हूँ कि law of attraction कब आपकी ज़िंदगी में, आपकी खासकर आपकी लव लाइफ की बात कर रही हूँ मैं, कब काम करता है, कब वो पार्टनर आपको you know आपकी लाइफ में वापस आता है या मैनिफेस्ट होता है। देखिए, law of attraction दो मेन चीज़ों पर काम करता है। पहली चीज़ है आपका इंटेंशन, दूसरी चीज़ है आपके इमोशन। ये हर एक चीज़ के लिए वैलिड है, चाहे आप किसी भी चीज़ को मैनिफेस्ट करना चाहते हो। लेकिन आज के वीडियो में मैं बात कर रही हूँ कर रही हूँ लव रिलेशनशिप की, जहाँ पर आप अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट कर रहे हो। भले ही उसके साथ आप बहुत टाइम से नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो, अब वो आपका एक्स है या फिर नॉर्मल कुछ टाइम का सेपरेशन है या जो भी चीज़ें हैं, आप उसको मैनिफेस्ट कर रहे हो, तो भी ये दो चीज़ें, ये दो बातें काम आएंगी यहाँ पर। पहला इंटेंशन, दूसरा आपका इमोशन। आपका इंटेंशन क्या है उस पर्सन को अट्रैक्ट करने के लिए, क्योंकि देखो ये चीज़ बहुत मायने रखती है। आप किस इंटेंशन के साथ उसको अपनी लाइफ में लेकर आना चाहते हैं। सिर्फ मैं इसलिए law of attraction लगा रही हूँ कि मैं चाहती हूँ कि वो पर्सन मेरे पास आ जाए क्योंकि मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि मुझे उसकी नीड है, क्योंकि मुझे उसकी आदत हो गई है, क्योंकि मुझे उसके साथ you know बात करना अच्छा लगता है, मेरी चीज़ें, मेरी ज़रूरतें पूरी होती हैं उसके साथ, मैं कोडिपेंडेंसी पे हूँ उसके साथ, मुझे उसके साथ you know emotional dependency है, फिजिकल डिपेंडेंसी है, फाइनेंशियल डिपेंडेंसी है, या जो, जो भी तरीके की, यानी कि मेरी एक ज़रूरत है और उस ज़रूरत के चलते मैं उस पर्सन को अपनी लाइफ पे लाना चाहती हूँ। देखिए यहाँ पर बात तो ये है कि हर इंसान को ज़रूरत होती ही है, ठीक है, किसी को फिजिकली, किसी को फाइनेंशियली, साइकोलॉजिकली, इमोशनली, हर इंसान को ज़रूरत होती है और इसीलिए वो उसको, वो उस पर्सन को अपनी लाइफ में लाना होता है, इसलिए उसको वो पर्सन चाहिए होता है और इसीलिए वो टेक्निक्स, law of attraction, ये सारी चीज़ें लगाता है।
लेकिन यहाँ पर इंटेंशन मैटर करता है कि अगर इंटेंशन गलत है, अगर इरादा ही गलत है, आप अपने आप को तृप्ति देने के लिए, तृप्त करने के लिए दूसरे पर्सन को लगातार एनर्जीज भेज रहे हो, उसको मैनिफेस्ट करने में लगे हुए हो, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ गलत हो जाती है। या फिर कुछ लोगों का इंटेंशन ये भी होता है कि बस आ जाए, एक टाइम पास करना है, उनका इंटेंशन शादी करना, घर बसाना नहीं होता। कुछ लोगों की बात कर रही हूँ, हर तरीके के लोग होते हैं, हर तरीके के लोगों का इंटेंशन होता है। किसी का इंटेंशन होता है कि किसी और के साथ है वो, उसको छोड़ छाड़ के मेरे पास आ जाए, बिकॉज मैंने बोला नीड, आपकी नीड, आपकी नीड उसको मैनिफेस्ट करना चाहती है, ठीक है। तो ये चीज़ मायने रखती है। दूसरा जो मायने रखता है वो है आपका इमोशन, कितने इमोशनली कनेक्टेड है आप उस पर्सन से, और ये भी मायने रखता है कि वो पर्सन कितना इमोशनली कनेक्टेड है आपसे। कई बार सालों साल बीत जाते हैं टेक्निक्स लगाते लगाते, law of attraction फॉलो करते करते और बहुत सारी चीज़ें करते करते, लेकिन पार्टनर का कोई कॉल मैसेज तक आप रिसीव नहीं कर पाते, कुछ भी मैनिफेस्ट नहीं कर पाते। तो सीधी सी बात यह है कि वो पर्सन आपसे इमोशनली कनेक्टेड नहीं है। इसीलिए हम बहुत सारी एनर्जीज पर काम करते हैं, हम बोलते हैं लव वाइब्रेशन भेजिए, आप ये टेक्निक कीजिए, जस्ट बिकॉज कि जो इमोशनल कनेक्टिविटी आप दोनों के बीच है उसको थोड़ा सा एनर्जी दे, दे सके। मान लीजिए आप लोगों का कनेक्शन था दो साल का, तीन साल का, चार साल का, और आज नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, तो जब आप टेक्निक्स लगाते हो, जब आप लव वाइब्रेशन भेजते हो, तो हम उस पर्सन को एक तरीके से याद दिला रहे हैं कि देख, हम कभी साथ थे, हमारा एक हमारी एक ट्यूनिंग थी, हमारा एक कनेक्शन था, हम दिलों से एक दूसरे को प्यार करते थे, हमारे इमोशंस कनेक्टेड थे। तो वो चीज़ें जब उस पर्सन पर हावी होती है तो वो पर्सन आपको कहीं ना कहीं कॉल मैसेज करता है और वो आ ही जाता है, वो मैनिफेस्ट हो ही जाता है, क्योंकि यहाँ पर इमोशनली भी हम उससे कनेक्टेड हैं, दूसरा हमारा इंटेंशन भी क्लियर है, बिकॉज हम उसको दिल से प्यार करते हैं। हमारी नीड नहीं है, हमें अपने ऊपर you know कुछ डिपेंडेंसी नहीं है हमें उससे कि वो आएगा तो हमारी ये चीज़ हो जाएगी। बस जस्ट एक दिल का दिल से रिश्ता होता है कि मुझे उससे प्यार है, इसीलिए मुझे उससे कनेक्ट होना है, मुझे इसीलिए उससे कनेक्ट नहीं होना है कि उससे कनेक्ट होने पर मेरी ज़रूरतें पूरी होती हैं। तो यहाँ पर जब इंटेंशन प्योर होता है और कनेक्टिविटी इमोशनल लेवल पर दोनों तरफ से अच्छी होती है, इंटेंशनल लेवल पर भी दोनों तरफ से अच्छी होती है, तो वो पर्सन आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो ही जाता है, आज नहीं तो कल। लेकिन मान लीजिए वो पर्सन कभी आपके साथ इमोशनली कनेक्शन में था ही नहीं, उस पर्सन का इंटेंशन सही था ही नहीं, वो तो सिर्फ आया था, आया था आपका सुख चैन छीनने के लिए और चला गया आज आपको रुलाकर या परेशान कर कर, और आज आप रो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, मैनिफेस्ट करने में लगे हुए हैं। यहाँ पर मान लीजिए आपका इंटेंशन भी बहुत अच्छा है, इमोशंस भी आपके हैं, लेकिन सामने वाले का इमोशन कनेक्टिविटी उस आपसे नहीं है, और जब उसका इमोशनल लेवल पर वो कनेक्शन नहीं है तो आप कितना भी उसको लव वाइब्रेशन भेज दो, कितनी भी उसको you know technique लगा लो उसके लिए, वो जो इमोशंस है, वो जो जो एनर्जी है वो उसके पास जाएगी ही नहीं, क्योंकि इमोशनल लेवल पर वो कनेक्टिविटी थी ही नहीं। तब वो पर्सन आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट नहीं होता है। ये उन लोगों की मैं बात कर रही हूँ जो ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, जिनका ऑलरेडी एक रिलेशनशिप था, बहुत ब्यूटीफुल बॉन्ड था, आज बात नहीं हो रही है, तो बेशक किसी वजह से लड़ाई हो गया, झगड़ा हो गया, कुछ भी हो गया, तो अभी की एनर्जीज हो सकता है ख़राब हो, वो पर्सन आपको गाली दे रहा हो, आपसे बात नहीं कर रहा हो, लेकिन अगर दिल का दिल से रिश्ता है, अगर इमोशनली कनेक्शन है, अगर वाकई उस पर्सन का भी इंटेंशन आपके लिए प्योर है और आपका भी इंटेंशन प्योर है, इमोशनल लेवल पर भी दोनों की कनेक्टिविटी है, तो आज नहीं तो कल आप उस पर्सन को मैनिफेस्ट कर ही लेंगे। वो पर्सन को यूनिवर्स खुद लेकर आएगा आपकी ज़िंदगी में। लेकिन अगर वो कनेक्टिविटी है ही नहीं तो आप कुछ भी कर ले, वो पर्सन आपकी ज़िंदगी में नहीं आएगा, चाहे आपका कितने भी साल का रिश्ता क्यों ना हो। तो अब मैं यहाँ पर ये बोलूँगी, ये एडवाइस दूंगी कि हमको नहीं पता, हमको तो यही लगता है ना कि सामने वाला तो हमें बहुत प्यार करता है, तो अपना काम करो, अपना जो टेक्निक लगाना है लगाओ और उसके बाद छोड़ दो, जो होगा होगा और जो होता है उसको एक्सेप्ट करना सीखो और किसी पर डिपेंड रहने की ज़रूरत नहीं है, खुश रहना सीखो। अब मैं बात कर लेती हूँ उन लोगों की जो किसी रिलेशनशिप में नहीं है, किसी पर्सन को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, किसी स्पेसिफिक पर्सन को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। मान लीजिए वो आपका क्रश है। यहाँ पर यूनिवर्स कैसे काम करता है, यहाँ पर देखिए आपकी कुछ इच्छाएं हैं उस पर्सन को लेकर, यानी यानी कि आपके मन में कोई छवि थी, एक you know पहले से आपने एक सोच रखा था, एक इमेज थी कि मेरा जो पार्टनर होगा वो ऐसा होगा। अब वैसा ही एक पार्टनर आपको नज़र आ गया जिसकी same physical you know appearance है, जिसका सेम नेचर है, तो आप अट्रैक्ट हो गए, आपका वो क्रश बन गया। अब उस पर्सन की भी कुछ ना कुछ ख्वाहिशें होंगी अपने पार्टनर को लेकर कि मेरा पार्टनर जो है वो ऐसा दिखना चाहिए, उसके अंदर उसका नेचर ऐसा होना चाहिए, ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए। तो अब अगर वो जो उसकी क्वालिटीज़ है, जो उसके मन में है, उसकी इमेजिनेशन में है, अगर आपसे मैच कर जाती है, उसकी वो क्वालिटीज़ जिसके बारे में वो सोचता है वो आप में है, तो वो पर्सन आपकी तरफ आएगा, आप उसको ईजिली मैनिफेस्ट कर लेंगे। लेकिन अगर उन ख्वाहिशों के विपरीत है आपकी जो क्वालिटीज़ है, तो वो पर्सन को आप मैनिफेस्ट नहीं कर सकते। तो समझा करो इस चीज़ को, आंख बंद करके कुछ भी नहीं करना है कि मुझे उस पर्सन को पाना ही पाना है, जो आप लोग पागलपन दिखाते हो कि मुझे तो हर हाल में वो पर्सन चाहिए ही चाहिए। ये जो नी, ये एक तरीके का नीड है, एक तरीके का रॉन्ग इंटेंशन है कि मुझे चाहिए ही चाहिए क्योंकि मुझे खुशी मिलेगी, तो ये एक इंटेंशन रॉन्ग हो गया यहाँ पर। जब आप खुद में संपूर्ण हो ना, जब आपको किसी की ज़रूरत नहीं है ना, उस वक्त भी अगर आपको वो पर्सन चाहिए जस्ट because आप उसको प्यार करते हो, आपके लिए आपके मन में उसके लिए जन-, जेन्युइन इमोशंस है, तब यूनिवर्स भी आपकी मदद करता है, तब यूनिवर्स आपको वो पर्सन खुद ला कर देता है। लेकिन पहले आपको खुद को सेल्फ लव में लाना होता है। लेकिन जब आप नीडीनेस दिखाओगे कि उसके बिना मैं अधूरा हूँ और वो मेरी लाइफ में आ जाए, तो कहीं ना कहीं आप अधूरे ही रह जाते हो और वो पर्सन आपसे और दूर हो जाता है। तो इस चीज़ को जितनी जल्दी समझोगे और इसको इम्प्लीमेंट करोगे, उतनी आसानी से अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट कर लोगे। So thank you so much for watching my video. Bye.